तो दोस्तों फिर हम बात करने वाले विप्रो लिमिटेड कंपनी के बारे में। और दोस्तों विप्रो के अंदर आज हमें यहाँ पर जो है वो प्रोविजनली ऑलमोस्ट 4% के अराउंड की एक बहुत ही बढ़िया तेज़ी और उसी के साथ काउंटर के अंदर आज हमें यहाँ पर जो है वो एक अच्छी खासी पॉजिटिव प्रोविजनल क्लोजिंग भी देखने को मिली है। तो देखो दोस्तों, आज आप सबको पता होगा कि विप्रो के अंदर हमें यहाँ पर जो है वो एक अच्छा खासा अपमो और यहाँ पर एक हेल्दी पॉजिटिव क्लोजिंग क्यों देखने को मिली है। तो yes, you guessed it right, और वो है यहाँ पर जो है वो विप्रो के बोनस के अकॉर्डिंगली। ठीक है, तो यहाँ पर कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने एक यहाँ पर सर्कुलर के थ्रू यहाँ पर बताया है कि 17 अक्टूबर को विप्रो के यहाँ पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग है, जिसके अंदर Q2 के रिजल्ट्स तो डिस्कस होंगे ही, उसके साथ साथ क्या यहाँ पर कंपनी आपको बोनस देगी या नहीं उसका भी अनाउंसमेंट होने वाला है। तो यहाँ पर अब हमें कौन से लेवल से जो ध्यान में रखने हैं और क्या यहाँ पर मार्केट जो है वो विप्रो के रिजल्ट से एक्सपेक्ट करके चल रही है, वो सब कुछ हम यहाँ पर समझेंगे। बट आगे बढ़े उसके पहले स्टिल अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लेना एंड बेल आइकन को भी हिट यहाँ पर कर लेना। तो देखो दोस्तों, ये सारी चीज़ें कब होने वाली है, ये होने वाली है 17 अक्टूबर को, that means Thursday को। फ्राइडे को markets are going to operate, that means Friday को हमें रिएक्शन भी देखने को मिलेगा। अगर मान लो बोनस अप्रूव होता है तो यहाँ पर विप्रो के अंदर आप तेज़ी एक्सपेक्ट करके चल सकते हो, एक गैप अप ओपनिंग भी यहाँ पर जो है वो आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। सेकेंड थिंग कि यहाँ पर अगर हम बात कर ले कंपनी के Q2 के रिजल्ट्स की, तो मार्केट की एक्सपेक्टेशन सेम जो TCS के रिजल्ट्स की थी वही रहेगी। रेवेन्यू थोड़ा सा इंक्रीज होगा, प्रॉफिट थोड़ा सा बढ़ेगा, in line to positive, but company के जो मार्जिन्स है वो यहाँ पर हमें डेफिनेटली कम होते हुए देखने को मिलेंगे। तो मार्केट ऑलरेडी मार्जिन्स डाउन जाने की एक्सपेक्टेशन लगा कर ही बैठा है, वहाँ पर कोई ब्लाइंड एक्सपेक्टेशन नहीं है। तो अगर मार्जिन्स कम होंगे तो वो मार्केट ऑलरेडी प्रेडिक्ट करके बैठी हुई है, राइट। अब अगर मान लो बोनस मिलता है तो फिर हमें क्या करना है। तो देखो बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि बोनस मिला है इसीलिए शेयर को बाय कर ले, लेकिन उसका कोई यहाँ पर इफेक्ट नहीं होगा। फॉर एग्जांपल मान लो कि 1:1 का बोनस मिल गया, that means company आपके शेयर्स को डबल करके देगी। तो सिंपली क्या होगा, ये जो स्टॉक अभी 550 पे चल रहा है उसको यहाँ पर जो है वो आप 2 से डिवाइड कर दो, ठीक है। जो भी प्राइस आता है 225 समथिंग, वो आप 275 समथिंग कुछ आएगा, तो वही आपका यहाँ पर जो है वो एडजस्टेड प्राइस हो जाएगा रिकॉर्ड डेट के, मतलब एक्स रिकॉर्ड डेट के पहले पहले या तो एक्स रिकॉर्ड डेट के दिन। That means price में आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, लेकिन आपके नंबर ऑफ शेयर्स जो बढ़ेंगे, that means in future for example मान लो कि बोनस के बाद विप्रो का प्राइस जो है वो 250 से 300 के बीच में आ गया, अगेन स्टॉक चलते चलते 600 आ गया, तो वहाँ पर आपका जो कंपाउंड इंटरेस्ट होगा ना वो आपको यहाँ पर ज़्यादा प्रॉफिट देगा on the more number of shares. So इसीलिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स का जो वेल्थ है वो क्रिएट होता है जब यहाँ पर वो 10, 20, 25 साल के लिए पर्टिकुलरली एक स्टॉक में अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करके बैठते हैं। आपने सुना होगा कि लोगों ने यहाँ पर 1990s में विप्रो के अंदर, आईटीसी के अंदर सिर्फ 10-10 20-20 हज़ार रुपये यहाँ पर जो है वो इन्वेस्ट किए थे एंड आज वो यहाँ पर जो है वो इन टर्म्स ऑफ करोड़्स है। तो वो कैसे हुए? वो बोनस स्प्लिट यहाँ पर कंपनीज देती गई, उनके नंबर ऑफ शेयर्स मल्टीप्लाई होते गए, शेयर का प्राइस बढ़ता चला गया, कंपाउंड इंटरेस्ट ने अपना काम किया, 8 wonder of the world, and यहाँ पर फिर जो है वो उनका पैसा ग्रो करता गया। सो राइट now levels की अगर हम बात करें तो विप्रो एग्जैक्टली अगेन 550 से लेकर 560 के रेजिस्टेंस पर ट्रेड कर रहा है। अगर मान लो ब्रेकआउट आ गया तो अगेन शायद से 580 600 तक के आपके शॉर्ट टर्म टारगेट्स अपसाइड पे बन जाएंगे। अब जो भी चीज़ यहाँ पर इस वीडियो में बताई गई है वो सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए है। Don't consider is at a buying और सेलिंग रिकमेंडेशन। बाइंग सेलिंग करने से पहले अपने एडवाइजर से एक बार कंसल्ट ज़रूर करें।